Everyone, this is Manoj Kumari. Welcome in my YouTube channel Maths Friend. And today we are going to start exercise Ch-15.1 and question number first. देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है बेटा, in a cricket match a batsman hits a boundary. एक क्रिकेट मैच हुआ, उसमें जो बैट्समैन था उसने बाउंड्री को क्या किया, हिट किया, और कितनी बार किया, सिक्स टाइम्स। कितनी बार किया बेटा, सिक्स टाइम्स किया, आउट ऑफ थर्टी बॉल्स। और जो टोटल जो बॉल्स थी वो कितनी थी, थर्टी बॉल्स थी। थर्टी बॉल्स में से उसने कितने बार हिट किया, सिक्स टाइम्स हिट किया। सी प्लेज जितनी वो खेले। फाइंड द प्रोबेबिलिटी, हमें क्या निकालनी है, प्रोबेबिलिटी निकालनी है। That she did not hit the boundary, कि उसने बाउंड्री को हिट कितनी बार नहीं किया, उसकी क्या निकालनी है, प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो देखो सबसे पहले क्या दे रखा है कि बाउंड्री को हिट कितनी बार किया, टोटल बॉल्स दे रखी है, तो प्रोबेबिलिटी निकालनी है नॉट हिट द बाउंड्री। तो देखिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं बेटा। टोटल नंबर ऑफ बॉल्स जो दे रखी है, टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी दे रखी है बताओ, थर्टी बॉल्स। कितनी बेटा, थर्टी बॉल है। तो हिट्स अ बाउंड्री, बाउंड्री को हिट, हिट कितनी बार किया, सिक्स टाइम्स। तो hit hits the boundary, hit कितनी बार किया, सिक्स टाइम्स। कितनी बार किया, सिक्स टाइम्स। तो इसमें हिट कितनी बार नहीं किया, not hit the boundary, not hit the boundary. देखो टोटल बॉल कितनी थी, थर्टी, हिट कितनी बार किया, सिक्स टाइम। तो हिट कितनी बार नहीं किया कि टोटल में से जो हिट किया है उसको क्या कर देंगे, माइनस, तो कितना आ जाएगा बेटा, ट्वेंटी फोर। ये क्लियर हुआ स्टेप। अब देखो हमें निकालनी है प्रोबेबिलिटी, क्या निकालनी है, प्रोबेबिलिटी। तो सबसे पहले आप एग्जाम में अगर अच्छे मार्क्स लेना चाहते हो तो सबसे पहले बेटा फॉर्मूला राइट किया करो। प्रोबेबिलिटी किसी भी इवेंट की, किसी भी इवेंट की जो प्रोबेबिलिटी है वो किसके इक्वल होती है, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम। ये फॉर्मूला आप याद रखोगे, number of favourable outcome, favourable outcome upon total number of possible outcome. क्या जाएगा, total number of possible outcome possible outcome ठीक है? ये फॉर्मूला याद कर रखोगे ना बेटा कि number of favourable outcomes upon total number of possible outcome और ये किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं इसमें। नंबर ऑफ़ फेवरेबल आउटकम का मतलब है जो चीज़ हमसे पूछी है, उसी को हम क्या कहते हैं? नंबर ऑफ़ फेवरेबल आउटकम तो हमें प्रोबेबिलिटी पूछी है। पिक का मतलब probability not hit not hit the boundary की पूछी है नोट हिट तो हिट कितनी बार नहीं किया है? ये ट्वेंटी फोर ये हमारी क्या है? फेवरेबल आउटकम है बेटा। क्या, कौन सी आउटकम है? फेवरेबल आउटकम और upon total number of possible outcome total कितनी दे रखी थी बॉल्स थर्टी ये बात समझ में आया बेटा? फेवरेबल आउटकम का मतलब है कि जो चीज़ हमसे पूछी है तो पूछी क्या है कि इसमें हिट कितनी बार नहीं किया तो हिट कितनी बार नहीं किया? Twenty four upon total number of possible outcome total कितनी है? थर्टी तो अपॉन में कर दिया थर्टी फिर इसको कट कर देंगे अगर कट होता है तो। तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और सिक्स फाइव जा थर्टी तो हमारा जो आंसर है वो कितना आ गया है? फोर अपॉन में फाइव है ना बेटा? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। तो ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अक्सर इस अक्सर एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है। तो आप लोगों को अच्छे से समझाने की कोशिश की है एंड आई होप आपको अच्छे समझ में आ भी गया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा।